जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अल्फा शेरा और एक बार फिर से आप सभी का welcome करता हूं आपके अपने ही चैनल पर। दोस्तों आज इस वीडियो में आपसे बात करूंगा भारतीय सेना के अंदर हवलदार और सर्वेयर भर्ती 2024 के बारे में। साथियों बहुत सारे उम्मीदवार जुड़े हुए हैं जो कि लगातार कमेंट करते रहते हैं कि भर्ती आएगी या नहीं आएगी और इसके लिए सही एजुकेशन क्या है, इसके बारे में साथियों आज आपसे बात करूंगा। सबसे पहले दोस्तों फरवरी 8 तारीख से भारतीय सेना क्या है जो भर्ती है उसके लिए ऑनलाइन जो आवेदन है आपके स्टार्ट कर रही है, तो आपको एक दो दिन में पता चल जाएगा भर्ती आएगी या नहीं आएगी। वैसे 90% चांस है, 90% जो चांस है वो भर्ती आने के हैं। ठीक है, भर्ती आने के पूरे चांस है। आप लोग सभी क्या है अपनी तैयारी जोर से रखें। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों एजुकेशन के बारे में। एजुकेशन दोस्तों सबसे पहले दोस्तों आप क्या है 12th class के अंदर आपके पास पीसीएम सब्जेक्ट होना जरूरी है। ठीक है, पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ अनिवार्य है और इन तीनों विषय में आपके कम से कम 50% अंक होने भी जरूरी हैं। ठीक है, पहली शर्त क्या है, आप क्या है 12th class pass होने चाहिए, किसके साथ, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के साथ, और आपके पास इन तीनों सब्जेक्ट में कम से कम 50% अंक होने आवश्यक है। इसके बाद दोस्तों आप बीए या फिर बीएससी होने चाहिए विद मैथमेटिक्स। ठीक है ना, आप बीएससी या फिर बीए या फिर बीएससी होनी चाहिए विद मैथमेटिक्स, मैथ होनी आपके पास जरूरी है। ठीक है, इसके अलावा अगर आपने क्या है इंजीनियरिंग की है, ठीक है ना, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग की है या फिर बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी की है, तब भी दोस्तों आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, बीटेक डिग्री है ना, बीटेक डिग्री किस किस में होनी चाहिए आपकी, देखिए बीटेक डिग्री इन सिविल या फिर आपका इलेक्ट्रॉनिक या फिर आपका इलेक्ट्रिकल या फिर आपका कंप्यूटर साइंस या फिर आपका मैकेनिकल या फिर कंप्यूटर टेक्नोलॉजी और इसके अलावा इंस्ट्रूमेंट। अगर आपने इन सब्जेक्ट में क्या है, इन चीजों में क्या है आपने बीटेक किया हुआ है, तब भी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन 12th class में आपके पास बता दिया पीसीएम होना चाहिए, 50% अंक, 50% जो अंक है वो आपके ईच सब्जेक्ट में होने चाहिए। ठीक है, तो ये इसके लिए क्या है दोस्तों सही एजुकेशन है। तो जितने भी उम्मीदवार हैं जिनको क्या है एजुकेशन के लिए लेके डाउट था, वो लगातार कहीं ना कहीं मैसेज कर रहे थे या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर रहे थे, तो इस वीडियो को देखने के बाद क्या है आपका जो एजुकेशन को लेके डाउट है वो जरूर दूर हो जाएगा।
इसके बाद दोस्तों हाइट, बहुत सारे उम्मीदवार हैं जो कि हाइट को लेकर बहुत कंफ्यूज रहते हैं। हाइट दोस्तों जो आपके स्टेट में लागू है, जनरल ड्यूटी वाले एक उम्मीदवार को लागू है, है ना, जनरल ड्यूटी के लिए जो हाइट लागू है वही दोस्तों हवलदार सर्वेयर के लिए भी हाइट लागू है, ठीक है। और जितने भी उम्मीदवार हैं और जो कि अभी क्या है इसकी आने वाले समय में 2024 में इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं, और लास्ट टाइम भी क्या है जिन्होंने आवेदन किया था लेकिन किसी कारणवश नहीं हो पाए, तो दोस्तों आपने क्या है अपनी तैयारी अच्छे से करनी है। और जैसे ही क्या है अब इसका नोटिफिकेशन आएगा तो मैं वीडियो के माध्यम से आप लोगों को जानकारी दूंगा। और मैं भी चाहता हूं कि भर्ती आए और जितने भी उम्मीदवार हैं जो तैयारी कर रहे हैं वो इसके लिए आवेदन कर पाएँ, ठीक है। जो नए बच्चे हैं उनको बता दूं, हवलदार सर्वेयर दोस्तों एक बहुत ही बेहतरीन जॉब है। और लास्ट ईयर मैंने जब ये वीडियो बनाई थी तो काफ़ी बच्चों को उस टाइम पता चला ये भी कोई वैकेंसी भारतीय सेना के अंदर होती है, तब उन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था और अभी वो फाइनल तक भी पहुंचे हुए हैं। तो जितने भी बच्चे अभी 2024 में हवलदार सर्वेयर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, इसके लिए दोस्तों जॉब प्रोफाइल बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही अच्छी नौकरी है, परमानेंट जॉब है। इसके लिए जो जॉब प्रोफाइल है मैंने उसका वीडियो बना रखा है, ठीक है, आप आई बटन पर क्लिक करके उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, और किसी भी प्रकार का आपको डाउट होता है, कोई आपको शक है, कोई सवाल है, कभी भी आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। जो मेरा नंबर है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, और बने रहे चैनल के साथ भारतीय सेनाओं और CAPF से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी के लिए चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।